बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। यानी Ghar ka doctor में खुश आमदीद कहता हूँ। मेरी आज की इस वीडियो का मौजू है कि गोश्त गलाने के आसान तरीके। वो कौन से तरीके हैं जिसमें आप मीठा सोडा या कोई भी ऐसी चीज़ जो आपके मैदे के लिए नुकसानदेह हो इस्तेमाल किए बगैर गोश्त को गला सकते हैं, उसके बारे में मैं आपको अभी तफसील से बताता हूँ। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। नाज़रीन, सिरका से गोश्त गलाएँ। सिरके में मौजूद सिट्रिक एसिड की तेज़ाबियत गोश्त को गलाने में मदद देती है। सिरके के ज़रिए आप सख्त से सख्त गोश्त को भी महज थोड़ी देर में गला सकते हैं। कचरी पाउडर। कचरी पाउडर का नाम तो सब ही जानते हैं। हर मकामी बाज़ार में भी गोश्त गलाने का मसाला दस्तयाब होता है। इस मसाले को डेढ़ घंटे गोश्त पर लगाने से इसकी सख्ती भी कम हो जाती है और जायका भी दोबाला हो जाता है। चाय से गोश्त गलाएं। चाय सिर्फ थकावट ही दूर नहीं करती, बल्कि इसकी मदद से हम अपने टिक्कों के जायके में भी जान डाल सकते हैं। चाय के पत्ती और पानी दोनों हम वज़न मकदार में लें, यानी अगर चार चम्मच चाय की पत्ती है तो चार ही चम्मच पानी लें। इसका सादा तेज़ कहवा बनाएं और इस कहवे को गोश्त में डालकर इसे एक घंटे के लिए ढांप दें। जब आप एक घंटे बाद गोश्त को निकालेंगे तो ये न सिर्फ गल चुका होगा बल्कि नरम मुलायम भी हो जाएगा, जिससे आपके टिक्के सिर्फ पाँच मिनट की भाप से ही तैयार हो जाएंगे। टमाटर, सॉस, अदरक और दही पेस्ट से गलाएं। हर किचन में टमाटर, सॉस, अदरक और दही मौजूद होती है। आप इन तीनों अज्जा का एक पेस्ट बना लें और गोश्त पर डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लें। फिर इसे तकरीबन एक घंटे के लिए छोड़ दें। इससे गोश्त अंदर तक गल भी जाएगा और तमाम मसाले भी गोश्त अपने अंदर जज़्ब कर लेगा। इसके अलावा पपीते को तो आप जानते हैं, बड़े गोश्त की आम टिक्का बोटी बनानी हो तो इसके लिए बहुत ही मुश्किल अमल है, क्योंकि चिकन की तो टिक्का बोटी बन सकती है लेकिन बड़े गोश्त की नहीं बन सकती। अगर आपको बड़ा गोश्त पसंद है तो आप एक पपीता लें। एक किलो में आधा किलो, एक किलो गोश्त में आधा किलो पपीता लें, उसका पेस्ट बना लें और इसमें नमक, मिर्च और जो मसाले आपने डालने हैं वो डालें और डालने के बाद आप इसको मिलाकर एक घंटे के लिए रख दें। एक घंटे के बाद इसको सीख में परो कर इसकी जो बोटियां हैं उसको कोयले पर रखें और उससे चिकन से भी ज़्यादा जल्दी वो गोश्त गल जाएगा और आप बीफ की टिक्का बोटी का मज़ा ले सकते हैं।
जी नाज़रीन, कैसी लगी आज की हमारी ये मालूमाती वीडियो? अपना और अपनी सेहत का ख्याल रखिएगा और ऐसी मालूमाती वीडियो हासिल करने के लिए मेरे इस चैनल Ghar ka doctor को।